Sunnice News के इस वीडियो में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर है, लेकिन क्या आपको पता है कि पाकिस्तान में भी राम मंदिर है? भगवान राम का एक प्रसिद्ध मंदिर पाकिस्तान के इस्लामकोट में है। भारत को त्योहारों का देश कहा जाता है। इंडिया में हर दिन कोई ना कोई त्योहार होता है। सनातन परंपरा में भारत भूमि को बहुत ही पवित्र माना जाता है। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार भगवान ने भी अपने लिए इसी भारत भूमि को चुना। कई अवतारों के रूप में ईश्वर ने इसी भूमि पर जन्म लिया। अलग-अलग रूप में भगवान के ऐसे ऐसे मंदिर हैं जो दुनिया भर में प्रसिद्ध हैं। बंटवारे से पहले भारत बहुत ही विशाल था और कई सारे पड़ोसी देश इसमें मिले हुए थे। आज़ादी के बाद पाकिस्तान इससे अलग हुआ। इसकी पहचान सामान्यतः एक मुस्लिम मुल्क के तौर पर रहती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में भी हिंदू धर्म के देवी देवताओं के कई प्रसिद्ध मंदिर हैं। बलूचिस्तान में तो सती का शक्तिपीठ भी है। आइए जानते हैं कि इन मंदिरों के बारे में। बात अगर पाकिस्तान के कराची की करें तो यहाँ पंचमुखी हनुमान का पुराना मंदिर है। इस बेहद पुराने मंदिर के बारे में मान्यता है कि त्रेता युग से ही यानी करीब 17 लाख वर्षों से पंचमुखी हनुमान जी की मूर्ति यहाँ है। हालांकि साल 1882 में मंदिर का पुनर्निर्माण कराया गया था। यहाँ हिंदू धर्मावलंबियों की भीड़ लगी रहती है। कराची शहर के ही बंदर रोड पर स्थित ये मंदिर करीब 160 साल पुराना बताया जाता है। यहाँ हिंदू मुसलमान दोनों ही धर्मों की लोगों की आवाजाही रहती है। बताया जाता है कि भारत पाकिस्तान बंटवारे के वक्त मंदिर का इस्तेमाल रिफ्यूजी कैंप की तरह हुआ था। इस मंदिर के परिसर में ही एक गुरुद्वारा भी है। यहीं से हिंगलाज भवानी शक्तिपीठ के लिए यात्रा शुरू होती है। हिंगलाज शक्तिपीठ बलूचिस्तान में है। सती के 51 शक्तिपीठों में से एक Hinglaj Mandir. ये मंदिर पाकिस्तान के बलूचिस्तान से 120 किलोमीटर दूर हिंगोल नदी के तट पर है। दुर्गा चालीसा में भी इस मंदिर का जिक्र है। हिंगलाज में तुम्ही भवानी, महिमा अमिट न जात बखानी आता है। कहा जाता है कि सती के अंग जहां जहां गिरे वहां शक्तिपीठ स्थापित हो गया। यहां के बारे में बताया जाता है कि यहां सती का सिर गिरा था। यहां भारत समेत कई देशों से श्रद्धालु आते हैं। बात अगर सूर्य मंदिर की करें तो त्रेता युग में भगवान राम की सेना में जो जामवंत थे, उन्होंने द्वापर युग में अपनी बेटी जामवंती का विवाह भगवान कृष्ण से करवाया था। जामवंती और कृष्ण के बेटे का नाम था सांब। उन्हीं ने ये मंदिर बनाया था। हालांकि तस्वीर में ये मंदिर जैसा दिख रहा है, इसकी हालत इससे काफी खस्ता हो गई है। बताया जाता है कई मुस्लिम क्रूर शासकों ने मंदिर को लूटा, इससे इसकी यह हालत हो गई। तो आपने देखा कि अयोध्या की तरह ही पाकिस्तान के इस्लामकोट में भी राम मंदिर है, जहां मुसलमानों की अच्छी खासी संख्या है और हिंदू आबादी भी रहती है। यहाँ का राम मंदिर हिंदू श्रद्धालुओं के लिए आस्था का केंद्र है। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल SunniceNews को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कीजिए शेयर।